मंगलवार को हुई शिवराज कैबिनेट की बैठक में कई एहम फैसले हुए हैं जिसमें विमामन कमपनियों को भी बढ़ी रहा देने के परस्ताव को मंजूरी दे दी गई है आपको बता दे इन दौर में 25 परतीशत वेट लगता है जिसे घटा कर 4 परतीशत कर दिया गया है दोनों शेहरों को छोड़ कर अन्य शेहरों के हवाई अड़े पर ATF भरवाने पर 4 परतीशत वेट लगता है इन दोनों शेहरों में वेट कम करने के सरकार का माना है कि परदेश में फ्लाइट की संख्या बढ़ेगी और किराया भी कम होगा शिवरा सरकार काबिनट ने मुख्यमंत्री उगमी योजना को मंजूरी दे दी है और इस योजना के तेह तो बार्मी पास यवाओं को भी लोन उपलब्द कराया जा सकेगा 18-40 के बीच के उम्र के लोगों को इसे पात्र बनाने का निर्ने भी लिया गया है बतादे कि निर्मार यूनिट के लिए 1-4 लाख और सेवा से जुड़ी यूनिट शुरू करने के लिए 25 लाख तक का लोन उपलब्द कराया जाएगा भुपाल और इन दौर में ATF कम करने का भी सरकार को सलाना 42 करोड का राज्यस नुकसान होगा परदेश में परती सब्ता हार 528 फ्लाइट आती है और नागरिक उडियान मंत्री जियोतिरातित्य सिंध्या ने भी परदेश में अधिक से अधिक सीटे शुरू करने के लिए शिवरासिन चोहान इंधन पर भी बेट कम करने की मांग की है और आपको बता दे कि सिंध्या ने कहा है कि जिन राज्यों ने बेट कम करने और वहां फ्लाइट में व्रीधी हो गई है इसके साथ ही कई राजय परस्तावों को भी मंजूरी मिली है जिसमें जबलपूर राजय शंकर शाम म्यूजियम का निर्माण करने के लिए इंडियन नेशनल ट्रस्ट पोर आर्ट एंड कल्चर हीरोटेंस को एजेंसी नियुक्त किया गया है मर्देश के लोक सेवा आयोग में भी राजय लाल महरा अध्यक्ष और कृष्ण कान शर्मा को सदस्य बनाने का परस्ताव को भी मंजूरी दे दिया गया है इतना ही नहीं आपको बता दो इनके जरिये ही अश्चाक की निधियां का भी उप्योग करते हुए पोधार ओपन करा सकेंगे 36 गड़ के दुर्ग जिले में कॉंग्रेस के निगम परशद की निर्मम हत्या की घटना सामने आई है इस मामले में पुलिस ने 11 लोगों को हिरासत में लिया है पुलिस अधिकारियों ने मंगलवार को यहां बताया कि दुर्ग के भिलाई चरोदा नगर निगम के कॉंग्रेस के पारसद सूरज बंचोर की हत्या के मामले में पुलिस ने 11 लोगों को हिरासत में ले लिया है पुलिस अधिकारियों ने बताया कि पुलिस को सोमवार को ही पारसत की संधिक तो परिस्तितियों में मौत की जानकारी मिली जिसके बाद पुलिस दल रवाना किया गया उन्होंने बताया कि पुलिस को जानकारी मिली है कि बंचोर सौंबार रात शहर के हत खोज तालाब के किनारे अपने 11 मित्रों के साथ गए थे और इस दोरान वो गंभी रूप से घायल हो गए और उनके साथ मौझूद चार मित्रों ने भी उन्हें करीब से अस्पताल पहुचाया और वहां आपको बता दें कि डॉक्टरों ने पंचोर को मृत घोशित कर दिया पुलिस अधिकारियों ने बताया है कि पारशद के शरीर पर भी कई जगह पर चोड़ के निशान दिखे हैं और पुलिस को आशेंका है कि पारशद की हत्या की गई है पुलिस ने इस मामले में पारशद के साथ मौजूद उनके ग्यारा मित्रों को हिरासत में लिया है और उनसे पूछताच की जा रही है 36 गड़के जानजीर जिले में भी गेम खेलने के दोरान मुबाइल में धमाका हो गया इस धमाके में एक 9 साल का बच्चा बुरी तरह से जुलस गया है हाथसे के वक्त बच्चा मुबाइल में फ्री फायर गेम चला रहा था और 36 गड़के जानजीर जिले में ही हुई मुबाइल में धमाका की घटना के बाद से ही बच्चा गंभी रूप से घायल बताया जा रहा है जिसके बाद उसे अस्पताल में भरती करवाय गया है जहां उसका इलाज चल रहा है यह मामला नवागर थाना छेतर के गोधना गाउं का बताया जा रहा है जानकारी के मुदाबिक मोहन कुर्य मुबाइल में ही गेम खेलने के लिए शोकीन माने जाते थे और वो रोज मुबाइल में गेम खेला करता था रविबार सुभा भी वो अपने फोन में गेम खेल रहा था इसी दोरान मुबाइल में ब्लास्ट हो गया और इस मुबाइल ब्लास्ट में बच्चा बुरी तरह से जुलस गया है ब्लास्ट के आवाज सुनकर उसके परिजन मौके पर पहुंचे अब उसका इलाज किया जा रहा है डॉक्टर ने बताया कि शिवशंकर की हालत अभी स्थिर है शिवशंकर के परिजनों ने ये भी बताया है कि फोन सैमसंग कमपनी का था घटना में फोन भी बुरी तरह से छतिग्रस्थ हो गया है लड़की के प्यार के चकर में लड़कों के गुटों में टकराओ खून खराबे के मामले तो कई बार सामने आते हैं लेकिन च्चतियसगर के अंभीकापुर में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने हरान कर दिया है और उसका वीडियो भी जम कर वाइरल हो रहा है दरसल यहां एक लड़के की प्यार के चक्कर में दो लड़कियों की गुट में आपस में भिड़ गए और इतना ही नहीं दोनों और से लड़कियों में खूब गाली गलोच भी की गई है बात मारपिट तक पहुँच गई और इस पूरे जड़प में ही लात भूसे चले हैं और एक साथ ही बता दे कि चैन लेकर भी लड़कियों को दोड़ाया गया है मिले जानकाली के मताबिक अंबिकापूर में दो नाबालिक लड़कियों के गुटों में सड़क पर जब कर मारपिट हुई है इससे महां भीड इकठा हो गई और पहले तो लोग दूर खड़े लड़ाई का मज़ा ले रहे थे लेकिन बाद में जब मामला जैदा ही बढ़ गया तो स्थानी लोगों ने दोनों गुटों को शांत करवाया बताया ये भी जा रहा है कि बरम रोड पर बीचों बीच हुए इस हंगामे की कारण काफी अफरात अफरी का महौल भी बन गया था स्थानी लोगों के मुताबिक लड़कियों के दो गुटों में मारपीट का मामला पूरी तरह से लव ट्राइंगल का बताया जा रहा है लोगों ने ये भी बताया कि यहां में बरम पारा में रहने वाली लड़की एक लड़के से प्यार करती है उसी लड़के से शक्ती पारा में रहने वाली लड़की प्यार करती है इसी बात की जानकारी होने पर दोनों लड़किया नाराज हो गई और अपने अपने गैंग की लड़कियों को लेकर बीच सड़क पर जगडा करने बैठी और वहाँ पर मौझूद लोगों का कहना है कि लड़कियों के हाथ में लोहे की चैन भी थी कई लड़कियों ने एक दूसरे को चैन लेकर दोडाया भी है हलाकि इस मामले में अभी तक पुलिस की ओर से कोई बयान सामने नहीं आया है मध्यपरदेश के राजधानी भोपाल में बने हबीब गंज रेलवे स्टेशन का नाम रानी कमला पती के नाम से जाना जाएगा देश के पहले वर्ड क्लास रेलवे स्टेशन का घाटन प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने किया है मध्यपरदेश जनसंपर्क के मताबिक इस स्टेशन का निर्माड 1905 में ही किया गया था और उस समय इसे शावपूर के नाम से जाना जाता था आपको बता दे कि 1969 में इसका नाम हबीब गंज कर दिया गया करीब 42 साल बाद इसका नाम बदल कर अब रानी कमलापती स्टेशन किया गया है तो आईए जानते हैं हमारे special report में कि कोल है रानी कमलापती